अक्सर ही सवाल पूछा जाता है कि SEO कौन कर सकता है और SEO कौन के Technical है तो लोग समझते हैं कि यह उनके लिए नहीं है कि उनके बाद आए-टी की डिग्री नहीं है या उनको आए-टी का पता नहीं है या वो कभी कर नहीं सकेंगे इस व्यडियो में हम यह discuss करेंगे कि यह course किस किस के लिए है और आपको क्या चाहिए इस कोर्स को करने के लिए और क्या नहीं चाहिए और अगर कुछ चाहिए भी तो वो कैसे आपको हेल्प करेगा तो पहली बात तो आप ये अंडर्शेंड करें कि ये कोर्स सब के लिए है सबसे मुराद सबसे मतलब ये कि अगर आपको कुछ भी नहीं आता या आपने कुछ भी नहीं किया आपको First Time Google का पता चला है आपको First Time Search Engine का पता चला है आप फिर भी ये कोर्स कर सकते हैं इस कोर्स का हमें डिजाइन इस तरह से किया है कि कोई भी किसी भी बैग आउम से स्टार्ट करेगा और वो इसको सीख सकेगा मेरे नजर में चार चीज़ें आपको चाहिए इस कोर्स को करने के लिए और वो बहुत जरूरी है उसमें सबसे पहली चीज़ यह है Passion आपको लगन होनी चीज़े इसको सीखने के लिए अगर आपको लगन नहीं होगी तो आप उसको नहीं सीख सकेंगे दोसी चीज़ आपको चाहिए commitment यह ऐसा नहीं है कि आप एक दफ़ा करेंगे उसके बाद आप इसको छोड़ देंगे तो बस यह हो जाएगा इसको सीखते रहना भी असल में काम्याबी है और अगर आप इसको सीखते रहेंगे तो आप मजीर learn करते रहेंगे और आपका knowledge fresh होता रहेगा जैसे जैसे आप इसको grow करेंगे वैसे वैसे आप इसको मजीर understand करते चले जाएंगे तो यह ध्यार रखिएगा कि अगर आप यह कोर्स कर रहें है तो इसको पूरी तरह से करें और commitment के साथ करें सारी assignment सब चीज़ें पूरी करें ताकि आपको यह पूरी तरह से समझ आ जाए तीसी चीज़ important यह है कि curiosity curiosity बहुत ज़रूरी है आपके अंदर वो त्सलाहियत होनी चाहिए कि आप नई चीज़ें सीख सकें आपको खुद यह सवाल आने चाहिए कि यह होता है तो कैसे होता है अगर यह होगा तो कैसे होगा जब आप यह जानना शुरू कर देंगे तो आप बहुत सरी चीज़ें खुद से सीखना शुरू कर देंगे और यह किरौश्टी ही इनसान को आज तक यहां पर लेके आ चुकी है चोथी चीज़ है ability to learn and unlearn एक बहुत important role है कुछ चीज़ें भूल जाने में भी अक्सर लोग पुरानी बातें नहीं भुला पाते और नहीं बातें नहीं सीख पाते यह learnability का एक skill है जिसके तहएद यह बताया जाता है कि आपको कुछ चीज़ें वक्त के साथ साथ चेंज करनी पड़ती है और बहुत सरी चीज़ें obsolete हो जाती है भो सकता है कि पिछले कुछ सालों में valid हो लेकिन अगले कुछ सालों में वो obsolete हो जाएं जब चीज़ें बेकार हो जाती है जब information बेकार हो जाती है तो उसको छोडना मुनसिब है और जो नईई चीज़ें आ चुकी है नए महौल आ चुका है उसके मताबिक खुद को ढालना बहुत जरूरी होता है तो अनलान करना, मतलब जो चीज़ सीखी हुई है उसको भूल जाना और दुबारा से नए चीज़ सीखना ये भी एक बहुत इंपॉर्टन स्किल है जो आपको चाहिए होगा क्योंकि अगर आपने कुछ चीज़ें पहले से सीख रखी है अगर आपको एक इमेज क्रियेट हुआ हुआ है आपके जियना कि गूगल कैसे काम करता है तो जरूरी नहीं है कि वो यहां पर आपको वैसा ही मिले हो सकता है आपको कुछ चीज़ें आपके बिलीफ के अगेंस्ट जाएं आपके मुखालिफ जाएं उन ख्यालात के जो आपको लगता था कि जैसे होता है तो आपने हमेशा खुद को ओपन रखना है नई चीज़ों के लिए ताके आप गुझाइच रखेंगे उन चीज़ों की जो आपने शायद कभी ना सुनी हो और जो शायद आपने कभी किसी और तरह से सुनी हो लेकिन अब आपको किसी और तरह से पता चल रही हो इनके इलावा अगर आपके पास यह जो स्केल्स मैं बताने लगा हूँ अगर यह हैं तो आप एक अच्छे SEO या एक अच्छे डिशर मार्केटर बन सकते हैं जिनमें सबसे इंपरणट बात तो इंटरनेट का नॉलेज़ है अगर आपको इंटरनेट नहीं आता तो आपके लिए मसला नहीं आप सीख सकते हैं लेकिन अगर इंटरनेट आता है तो आपको बातें ज़्यादा जल्दी समाझ आएंगी और ज़्यादा अच्छी तरह से समाझ आएंगी इसी तरह से इंटरनेट के साफ वेबसाइट हैं अगर आपको वेबसाइट का पता है कि कैसे चलती हैं और कैसे चलाई जाती हैं कैसे बनती हैं तो आपके लिए कोर्स बड़ा मुफीद रहेगा क्योंकि आपको वेबसाइट का पता होगा और उसको आप्टिमाइस करने का भी ये लाजमी नहीं है इसी तरह से HTML और CSS HTML वो लेंग्विज है जो Hypertext Markup Language के नाम से जानी जाती है और इस HTML लेंग्विज के तहर थी पूरा इंटरनेट चलता है यतनी भी वेबसेट आपको नजर आती है उसके पीछे एक जुबान है उस इंटरनेट की जिसके उपर वेबसेट्स बना आई जाती है और वो वेबसेट्स क्या करती है कि आपको वो जब नजर आती है तो अब पीछे एस्वल में उनकी एक कोडिंग जो हुई होती है वो HTML जबान में हुई होती है इसी तरह से CSS Cascading Style Sheets का नाम है CSS जो design elements हैं उसको handle करती है तो HTML आपको यह तो बताता है कि page का structure कैसे होगा लेकिन HTML आपको यह जो design नजर आ रहा है आपको यह design CSS में control होता है तो design के अंदर के for example आपकी heading है तो कितनी बड़ी होगी आपने font कौन सा use करना है, आपके background color क्या होगा, text का color क्या होगा कौन सा text बड़ा होगा, कौन सा चोटा होगा, कहां पर चीज़ें घूम रही हैं, कहां पर नहीं घूम रही हैं इस सारी चीज़ें कहीं ना कहीं से CSS से जुड़ी होती हैं और यह design को बेहतर करती हैं यह याद रखे का कि यह जितनी भी चीज़ें मैंने अभी बताई हैं, यह अगर आपको पता हैं तो अच्छी बात है अगर नहीं पता तो कोई मसला नहीं है, आप इसको अभी सीख भी सकते हैं और साथ साथ आप इसको follow कर सकते हैं यह जरूरी नहीं है लेकिन अगर यह पता है तो बहुत अच्छी बात है लेकिन सबसे इंपरण बात जो मैं आपको बता दूँ कि आपको अगर marketing पता है अगर आपने degree की है marketing के अंदर या business के अंदर तो वो skills आपके लिए बहुत helpful रहेंगे वो skills आपको help करेंगे कि आप अपनी marketing जो आपको traditional marketing का idea था वो digital पर कैसे करनी है तो फिर आप इसको miss ना करें क्योंकि वो marketing और जो दूसी आपकी business के skills है वो आपको definitely digital marketing और digital business के skills के साथ मिल कर आप एक अच्छी अपनी business चला सकते हैं अपने skill को enhance कर सकते हैं और इसको grow कर सकते हैं अब हम बात करेंगे कि ये course है किसके लिए so for example अगर आप एक freelancer हैं और आपने already कहीं jobs कर रहे हैं या आप freelancer बनना चाहते हैं तो ये आपके लिए बड़ा ideal course है इसके फोरण बाद या इसके दर्मियान में ही बीच में कहीं आप अपनी साथ professional life भी start कर सकते हैं अगर आपने अब इदक start नहीं किया हैं लेकिन अगर आप already एक professional हैं और एक job कर रहे हैं तो आया आपने job में अपनी growth करनी है या आपने job switch करनी है तो भी ये कोर्स आपके लिए relevant है क्योंकि ये को एक नया skill है और ये आपके existing job में भी आपको नई सलाहिए बखशता है और अगर आपको skill नहीं है तो आप नई job में जाने के लिए भी इसको use कर सकते हैं इसी तरह से अगर आप एक business man है और आपको अपना business grow करना है तो भी आपके लिए कोर्स मुफीद है क्योंकि digital पे business grow हो रहे हैं और आपके competitors सारे digital पे जा चुके हैं जैसे जैसे आप digital पे जाना चाहेंगे आपको marketing भी digital की सीखनी बढ़ेगी और again जैसे कि हमने पहले जिकर किया digital marketing में सर्च का बड़ा important रोल है और अगर आप सर्च सीख जाएंगे और सर्च पे optimization सीख जाएंगे तो आप अपना बेंज़र सर्च के थुरू ग्रो कर सकेंगे अगर आप घरेलू खातून है हाउस वाइफ हैं अगर आप घर से बाहर नहीं जा सकते हैं भी वज़ा से और आपको लगता है कि आप कुछ करना चाहती हैं और घर बैठके कुछ करना आपके लिए मुनासिब नहीं हैं तो आप इस कोर्स को तो लाजमी करें क्योंकि इसके बाद आपको location bound होने की जरूरत नहीं है आपको कोई office जाने की जरूरत नहीं है आप घर बैठके अपना रिज़क कमा सकती हैं आप उसको grow कर सकती हैं और अपना घर चला सकती है तो उन लोगों के लिए खसूसन ये कुर्स बड़ा मुफीद है जो घर से बाहर नहीं जा सकते हैं या जो रूटीन के मताबिक में भी पढ़ रहे हैं या जॉब एक एक्स्टा करना चाहते हैं ये वो लोग इस जॉब के ताहर इस स्किल के तहर वो जॉब्स कर सकते हैं और मार्केट में इसकी बहुत डिमांड है और ये बड़ा असानी से आप इसको सीख कर इस पे अपनी एक नई इंकम स्ट्रीम एक नए रोजगार का मौका धून सकते हैं अगर आप किसी कमपनी में बड़े मैनेजर हैं या अगर आपको लगता है कि या आपने SEO खुद नहीं करनी और आपने अपनी टीम से करवानी है तो भी आपके लिए कोर्स बहुत जरूरी है अगर आपने SEO खुद नहीं भी करनी लेकिन अगर आपको पता ही नहीं होगा कि SEO होती कैसे है और करवानी कैसे है तो जब तक आपको ये पता नहीं होगा तब तक आप करवा भी नहीं सकेंगे तो अगर आपने इसको करवाना है तो आपके लिए बहुत जरूरी है कि आप understand करें कि SEO होती कैसे है तो चाहे इसको आप खुद ना भी करें आप करवाने के काबिल हो सकेंगे अगर आप इस course को कर लेंगे चाहे आपको लोग चीट नहीं कर सकेंगे आपको लोग यह नहीं कह सकेंगे कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता तो ये कोर्स उनलों के लिए बड़ा मुफीद है जो टीम में चलाते हैं और जो चाहते हैं कि उनकी टीम ग्रो करे तो अपनी टीम के साथ भी ये कोर्स कर सकते हैं और वो अखेले भी कोर्स करके अपनी टीम को रख सकते हैं और अक्सल लोग तो इस कोर्स के बाद हाईरिंग शुरू कर देते हैं क्योंकि अब उनको पता चल जाता है कि इस कोर्स की अफादियत क्या है और इस स्किल की अफादियत क्या है SEO कैसे काम करती है और उनको क्यों SEO की जरूरत है तो जाते हैं मारकेट में नई लोगों को रखते हैं उन से काम करवाते हैं और अपने बिजनस को ग्रो करते हैं अगर आप जॉब जून रहे हैं और आपको अभी आपने फॉरण ग्रेजुएट किया है या आप काफियर से से जॉब जून रहे हैं आपको जॉब नहीं मिल रही है अपनी डिगरी में तो आपको लगता है कि या आपके शाय डिगरी गलत थी या आपके डिगरी में डिमांड नहीं रही है तो भी आपके लिए कोर्स बड़ा मुफीद है क्योंकि फ्रेश ग्रेजुएट्स भी जो इस को करने के साथ फॉरण अपनी एक पॉकेट इंकम अगर आप चाहें तो वो भी कमा सकते हैं अगर आप फुल टाइम अजाए लेना चाहें तो भी आप कर सकते हैं और वो लोग जिनको बाकी जोगापे जाब नहीं मिल रही है वो इस फिल्ड में आसकते हैं अराम से क्योंकि इस फिल्ड में डिमांड बहुत ज़्यादा है तो काम करने वाले लोग बह लोग दूनने के बाद आप इसको लाजमी करें तो गोया यह कूर्स उन सब के लिए है जो अपने रोजगार बेथर करना चाहते हैं जो अपना रोजगार नई जगों से कमाना चाहते हैं और अपने बिजनस को या अपनी टीम को बेथर करके गूगल पे ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे। सबसे पहली बात कि हम यह अंडर्सेंट करेंगे कि Google क्या है और वो किस सरा से काम करता है। Google को समझना इसलिए जरूरी है कि Google जब तक हम नहीं समझेंगे Google हम रैंक नहीं कर सकेंगे। हमारी कोशिश यह है कि हम गूगल जो के इस वक सबसे बड़ा सर्च इंजिन है मार्केट में उसको हम अंडर्सेंड करें ताके जो लोग उस पर जाके सर्च करें और वो अगर आपकी प्रॉडक्ट सर्च कर रहे हैं वो प्रॉडक्ट के गेंस्ट आपको मिल जाना चाहिए पिर हम बात करेंगे सर्च काम कैसे करती है और गूगल कैसे ग्रो करता है और कैसे अपने एंजिन कोबनता है उसके बाद हम बात करेंगे HTML और क्या होती है फिर हम properly course के बारे में बात करेंगे कि SEO actually होती क्या है और इसमें क्या क्या मराहिल मौजूद हैं, किस किस तरह से हम grow करेंगे एक step से हम 10 step पे कैसे जाएंगे और हमने क्या क्या करना होता है अगर हमने Google पे rank करना है इन सब चीज़ों को हमने एक strategy की तहरत मुक्सी section में divide किया है उसमें on page, off page और technical SEO है जिसमें आपको ये skill सीखते रहेंगे और आजसा आजसा आपको basic से start होंगे और advanced level तक आपको समझ आजएगी कि कौन सी चीज़ें कैसे होती हैं और कैसे करनी होती हैं एक चीज़ important मैं आपको ये बताता चलूँ कि इस course में आपको अकेले काम नहीं करना होता आपको basically अगर कुछ चीज़ें technical ज्यादा लगती हैं वो आपको जूरी नहीं है कि आप ही नहीं करनी हैं तो जैसे मैंने पहले शुरू में जिकर किया कि आपको अगर ये technical लगता है या आपको ये लगता है कि आप technical नहीं सीख सकते क्योंकि आप आप IT की डिगरी नहीं है तो याद रखिएगा कि हर चीज़ आप खुद नहीं कर सकते आपको अकसर चीज़ें लोगों से करवानी होती है जब आप समझ जाएंगे कि कौन सी चीज़ें आपने खुद करनी है और कौन सी चीज़ें आपने लोगों से करवानी है तब आपको ये clear हो जाएगा कि कहाँ पर designer का role involved है कहाँ पर developer का role involved है और कहाँ पर आप उसको ऐसे mix करके अपनी company grow कर सकते हैं तो इस बात से बिलकुल गबराने की जरूरत नहीं है कि आपको IT नहीं आती तो आप ये course नहीं कर सकते अगर आपको समझ नहीं है तो हमारी पूरी कोशिश है कि हम आपको हर तरीके से समझाएं एक बात आप याद रखिएगा कि digital marketing में digital का बहुत एहम रोल है तो हम digital को miss नहीं कर सकते है तो digital में technical चीजें भी आएंगी बस उसके लिए बेतरीन तरीका ये है कि अगर आपको technical खुद नहीं आता आप इतना जूर समझ जाएं कि करना कैसे होता है ताकि आप किसी से करवा सकें और ताकि हम digital marketing को successful बना सकें